नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं मीन लग्न एवं मीन राशि के जातकों के लिए ketu ka prabhaw को लेकर। अब तक हमारी बातचीत mesh lagn से लेकर कुंभ लग्न पर्यंत बारहों भाव में ketu ka prabhaw को लेकर हो चुकी है। प्रिय दर्शकों, ये एक लंबी श्रृंखला थी। इस श्रृंखला में हमने प्रत्येक लग्न में, प्रत्येक भाव में प्रत्येक ग्रह के प्रभाव को जाना। आज आखिरी राशि में हम आखिरी ग्रह केतु के प्रभाव के बारे में जानेंगे। आशा करता हूं कि इस कार्यक्रम से आप सभी दर्शकों ने लाभ लिया होगा, ज्योतिष को समझने में आपको सहायता मिली होगी। मीन लग्न, इस लग्न के जातक कैसे होते हैं? सीधी सी बात है, सत्य ईमानदार होते हैं, सत्यवक्ता होते हैं, मुंह पर बोलने वाले होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इस लग्न के जातक मानसिक रूप से अशांत होते हैं, क्योंकि मीन अर्थात मछली, इस लग्न के जातकों का भी स्वभाव कुछ ऐसा ही होता है, मन इनका स्थिर नहीं होता, अस्थिर होते हैं। ये एक जगह पर स्थिर होकर के कोई कार्य कर पाए, शायद ऐसा ये नहीं कर पाते। और केतु भ्रम के कारक कहे गए हैं। केतु का भी मुख्य स्वभाव है भ्रम की स्थिति उत्पन्न करना। अगर आप मीन लग्न अथवा मीन राशि के हैं और आपकी राशि अथवा लग्न में ही केतु हैं तो ये कैसा प्रभाव देंगे? जैसा कि आप सभी जानते हैं, धनु राशि में केतु अपने आप को उच्च के मानते हैं, तो वहीं गुरु के साधारण राशि को वो अपनी राशि मानते हैं, यानी मीन राशि को। चूंकि मीन राशि के जातकों का स्वभाव भी थोड़ा भ्रमित रहने वाला होता है, भटकाव वाला होता है, और केतु भी भटकाव के ही कारक हैं। फलस्वरूप लग्न में अपनी ही राशि में बैठ करके पहली एक छोटी सी समस्या तो अवश्य उत्पन्न कर देते हैं, और वो समस्या यह है कि जातक का चित्त अस्थिर, अशांत, भटकाव वाला होता है। लेकिन खुद की राशि में बैठे हैं और आप अगर मेरे कर के, कल के कार्यक्रम को देखे हैं तो आपको पता होगा, गुरु के प्रभाव को देखिए। अगर गुरु बलाबल के साथ हैं तो केतु वैसे तो मीन राशि को अपनी राशि मानते हैं, लेकिन मुख्यतः वह गुरु की राशि है। और अगर कुंडली में गुरु बली हैं, यानी लग्नपति बलवान हैं, तो केतु चित्त को अशांत अवश्य करेंगे, मन को भ्रमित अवश्य करेंगे, लेकिन सर्वथा नुकसान नहीं होगा, वरन ये अशांति भी जातक के लिए लाभदायी सिद्ध हो जाएगी। और वो लाभदायी कैसे होगी?
तो जातक का दिमाग तिकड़मों में लगेगा, नई न, नई तरह की योजनाएं बनाएगा, तरह तरह के खुराफात उसके दिमाग में उत्पन्न होंगे। एक जगह एक काम में वो स्थिर नहीं होगा, सदैव या तो काम बदलता रहे, नई नई खोज करे, यानी लग्नगत केतु यहां जबरदस्त लाभ देने वाले होंगे। वैसे भी अगर गुरु थोड़े कमजोर हो जाते हैं और केतु के पास अंश बल होता है तो ये केतु कहीं ना कहीं खुद की राशि में बैठे अपने आप को समझते हैं, नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। वरन मैं ये कहूं कि ये केतु चित्त को अस्थिर करेंगे, भ्रमित करेंगे, ये तय है, ये पक्का है, लेकिन लाभ आपको अवश्य देंगे। कौन कौन सा लाभ? तो यहां पर बैठे केतु आपके व्यक्तित्व को अद्भुत बना देंगे। ऐसा व्यक्ति सामान्य परिस्थितियों में भी, सामान्य सी चीजों में भी अपने आप को बड़ा बनाने का मादा रखेगा, नई तरह की खोज करने वाला होगा, ज्ञान उसके पास जबरदस्त हो, ज्ञान और संतान का सुख उसे मिले, दाम्पत्य का सुख मिले और भाग्य भी उसका सहयोगी हो। केतु के पास अंश बल है तो जानते हैं आप सभी इस बात को, केतु ज्योतिष शास्त्र में केतु को कहा गया कुजवत केतु। ये केतु मंगल के समान फल देने वाले हैं। और कैसे हैं? तो वेद में केतु का अर्थ होता है झंडा, ऊंचाई। अतः ये केतु अगर कुंडली में बलवान हो, अंश बल इनके पास हो, और अंश बल कैसे देखना तो उल्टा, केतु और राहु वक्री ग्रह हैं और इनका सब कुछ वक्र ही देखा जाता है। यानी मीन राशि में हम बातचीत चल कर कर रहे हैं तो मीन राशि सम राशि है और सम राशि के बारे में आप सभी जानते हैं, यहां पर ग्रह जीरो से लेकर छह अंश तक मृत अवस्था में, छह से लेकर के बारह अंश तक वृद्ध अवस्था में, बारह से लेकर के अठारह अंश तक ग्रह यहां पर युवावस्था में और अठारह से चौबीस तक कुमार अवस्था में और चौबीस से तीस तक बाल अवस्था में होगा। तो आपको पहले यह देखना है आपकी कुंडली में केतु कितने अंश पर हैं। और एक बात और ध्यान रखना है कि राहु और केतु का अंश जो है वो तीस से प्रारंभ करके जीरो तक जाता है, नहीं उल्टा। सबसे पहले आप ये देखिए केतु कितने अंश पर हैं। अगर केतु के पास बल, बलाबल है तो निसंदेह अपनी दशा अंतरदशा में ये आपको ऊंचाई प्रदान करेंगे अंश बल होने पर। और अगर कहीं गुरु बलवान हुए तब तो ये हर सुख देंगे, चाहे वो संतान का सुख हो, दाम्पत्य का सुख हो, भाग्य का सुख हो, हर प्रकार का सुख आपको मिलेगा। द्वितीय भाव में आइए, ये वाणी का भाव है, धन का भाव है। द्वितीय भाव में मंगल की राशि में बैठे केतु कैसा प्रभाव देंगे? सीधी सी बात है, कुजवत केतु मंगल के समान ही फल देने वाले हैं। तो यहां पर बैठकर सबसे पहले तो नेत्र में कई बार छोटी मोटी परेशानियां उत्पन्न करेंगे। और आपने मेरे कार्यक्रमों में यह सुन रखा होगा कि कुंडली के द्वितीय और अष्टम स्थान में केतु को हम कारक कहते हैं। क्यों? क्योंकि यह धन का भाव है और यह अष्टम स्थान आकस्मिकताओं का विचार, और केतु आकस्मिकताओं के प्रबल प्रमुख कारक हैं। फलस्वरूप कुंडली के अष्टम और द्वितीय भाव में केतु विशेष कारक हो जाते हैं। जातक को जीवन काल में आकस्मिक धन लाभ कराने वाले होते हैं। फलस्वरूप मंगल की राशि में बैठे केतु जातक को जमीन से धन लाभ, पैतृक संपत्ति से धन लाभ, और ऐसे जातक पूर्ण संपदा वाला धन वाला होगा। हालांकि जातक की वाणी थोड़ी कड़वी होगी, सत्यवक्ता होगा, जल्दी बोलने वाला होगा, जल्दी उसे गुस्सा आ जाएगी, उसकी बातों से कई बार ऐसा प्रतीत होगा जैसे क्रोध में बोल रहा है, लेकिन जातक बुद्धिमान होगा, वाणी अच्छी होगी, अच्छा वक्ता होगा। और अगर कहीं द्वितीय भाव के स्वामी मंगल का संबंध कुंडली के पंचम और नवम से हो जाए तो जातक उच्च कोटि का वक्ता होगा। और केवल वक्ता नहीं, परिस्थितियों और वक्त के हिसाब से सब कुछ सोच समझ करके बोलने वाला होगा, यानी बहुत बढ़िया। यहां बैठे केतु की दृष्टि षष्ठम भाव पर पड़ेगी। रोग, रिपु और ऋण, इनसे सुरक्षा आपको मिलेगा। अष्टम भाव पर दृष्टि, जहां आकस्मिक धन लाभ हो वहीं जातक का आध्यात्मिक विकास भी कराने वाले होंगे ये केतु। और वहीं केतु की दृष्टि पड़ेगी कर्म भाव पर, जहां इनकी ये उच्च दृष्टि होगी। और आपको मैं बता दूं कि ये उच्च दृष्टि आपको जीवन काल में आपके लिए ही ये सूत्र होगा कि कार्यक्षेत्र में अगर आप हैं, नौकरी में अगर आप हैं, तो अनचाहा नहीं मन चाहा ट्रांसफर और प्रमोशन कराते हैं केतु। लेकिन हमें मंगल की स्थिति को देखना अत्यंत आवश्यक है। अगर मंगल कमजोर पाए गए तो द्वितीय भाव में बैठे केतु आपकी वाणी को केवल उग्र बना करके रख देंगे, क्रोधमयी वा-, वाणी होगी आपकी, नेत्रजन्य विकार हो सकता है, पैतृक संपत्ति को लेकर के विवाद हो सकता है, परिवार में कुटुंब में कलह का वातावरण हो सकता है, रोग रिपु ऋण के साथ आपको जीना पड़ जाएगा, चोट चपेट, एक्सीडेंट, हिंसक पशुओं से आपको नुकसान होगा, लेकिन इसके बावजूद कार्य क्षेत्र में उतार चढ़ाव के बाद भी आपको लाभ मिलेगा। लेकिन जरा सोच के देखिए, अगर आप पारिवारिक रूप से परेशान हो तो कितना भी बढ़िया काम आपके पास क्यों ना हो, कार्य क्षेत्र में आपकी पूछ कितना भी ज्यादा क्यों ना हो, लेकिन अगर आप पारिवारिक रूप से परेशान हो तो कार्य क्षेत्र का लाभ भी मन को शांति नहीं दे पाता। यानी मंगल की स्थिति तय करेगी केतु अच्छा फल देंगे, आपको जीवन काल में आकस्मिक धन लाभ कराएंगे या कष्ट प्रदान कराएंगे। पराक्रम भाव में आइए, शुक्र की राशि में बैठे हैं केतु, वृषभ राशि असल में देखी जाए तो एक तरह से इस सिंबल है वृषभ, बैल, मेहनत करने वाले इस लग्न के लोग जो है भाग्य से ज्यादा कर्म पर भरोसा करते हैं। और केतु पराक्रम भाव में वृषभ राशि में आकर के बैठ गए हैं, निसंदेह जीवन काल में पराक्रम कराएंगे, लेकिन कई बार पराक्रम सही दिशा में न होने के कारण आप कह सकते हैं कि आपका पराक्रम व्यर्थ का हुआ। वैसे पराक्रम कभी व्यर्थ का होता ही नहीं, लेकिन जब सही दिशा में न हो यह व्यर्थ का पराक्रम हो सकता है। पहले देखिए शुक्र की स्थिति क्या है।
अगर शुक्र आपकी कुंडली में बलवान होकर के बैठे हैं, यहां बैठे केतु नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, छोटे भाई बहनों के साथ संबंधों को अच्छा रखवाएंगे। वैसे पाप ग्रहों के मामले में या पाप पीड़ित ग्रहों के मामले में एक सूत्र सदैव याद रखिएगा कि जिस भाव में बैठे हैं उस भाव से संबंधित लाभ वाली बातें तो आपको दे देते हैं, लेकिन जैसे ही बात रिश्ते की आती है तो रिश्तों में ये कमजोरी ही लाते हैं। तो यहां पर बैठे केतु अगर शुक्र कमजोर हुए तो छोटे भाई बहनों के साथ संबंधों को बहुत अच्छा नहीं रहने देंगे, छोटे भाई बहनों के साथ संबंधों को खराब करके रख देंगे। लेकिन अगर शुक्र आपकी कुंडली में बली हैं, शुक्र के पास अंश बल है, तो वृषभ राशि में बैठे ये केतु जहां छोटे भाई बहनों के साथ संबंधों को अच्छा कराएंगे, पराक्रम से आपको लाभ दिलाएंगे, छोटी मोटी यात्राएं होंगी जीवन काल में और यात्रा भी आपके लिए लाभदायी होगी। दाम्पत्य जीवन पर इनकी दृष्टि पड़ेगी, व्यापार भाव पर दृष्टि पड़ेगी, दाम्पत्य सुख मिलेगा, व्यापार का सुख मिलेगा, पार्टनरशिप में आप व्यापार कर सकते हैं, भाग्य का सहयोग मिलेगा और लाभ के रास्ते बने रहेंगे। लेकिन अगर शुक्र कमजोर हुए तो छोटे भाई बहनों के साथ संबंध कमजोर होगा। आपको बिना दिशा के, यानी परिश्रम तो आप करें लेकिन दिशा निर्धारित न हो, तो मैं कह सकता हूं कि आपका परिश्रम व्यर्थ का हुआ। तो उस मामले में थोड़ी परेशानी, छोटे भाई बहनों के साथ संबंध खराब, दाम्पत्य जीवन में परेशानी, पार्टनरशिप में एकता न रह पाए, क्योंकि केतु को हटाना, दूर करना, विच्छेद करने के लिए भी देखा जाता है। कई बार बड़े बदलाव के सूचक होते हैं ये। और भाग्य भाव पर दृष्टि पड़ करके पिता के सुखों में कमी, पिता के साथ मतभेद, पिता की सेहत कमजोर, भाग्य का संपूर्ण साथ न मिले, बड़े भाई बहनों के साथ संबंध खराब कराएंगे और लाभ की राह में रोड़े अटकाएंगे। यानी आपको पहले देखना है शुक्र की स्थिति को, क्योंकि शुक्र तय करेंगे केतु कैसा प्रभाव देंगे। केतु का अंश बल देखिए और शुक्र के प्रभाव को देखिए, इसके बाद ही तय करिए। अगर शुक्र आपकी कुंडली में मित्र राशि में बैठे हैं, स्व राशि में बैठे हैं या उच्च राशि में बैठे हैं, तो आप निश्चिंत होकर के मानिएगा केतु बहुत अच्छा फल देंगे। सुख भाव में आइए, मिथुन राशि में बैठे हैं, यहां पर बैठ करके केतु को बहुत अच्छा तो नहीं कह सकते, लेकिन ये मिथुन राशि में है। मिथुन राशि में बैठे केतु नीच राशि में माने जाएंगे। अब नीच राशि में बैठे हैं तो बहुत अच्छे इसलिए नहीं कहे जाएंगे क्योंकि नीच राशि में बैठे हैं, लेकिन अगर इस भाव का भावपति उच्च राशि में हो जाए, इस भाव का भावपति बहुत बलवान हो जाए, तो केतु सर्वथा विध्वंस करेंगे, सर्वथा नुकसान करेंगे, ये कहना सरासर गलत होगा। फिर हमें देखना होगा बुध को, बुध किस अवस्था में है, बुध क्या प्रभाव दे रहे हैं जन्म कुंडली में, बुध के पास अंश बल कितना है और केतु के अंश बल को भी देखना अत्यंत आवश्यक है। यहां पर बैठे केतु दृष्टि डालेंगे अष्टम पर, कर्म पर और बारहवें भाव पर। ये परमानेंट विदेश है, ये विदेश है और ये कर्म है। अगर आपकी कुंडली में बुध के पास बल हुआ बुध अगर आपकी कुंडली में सूर्य के पास हैं लेकिन 12 अंश से ऊपर हैं तो भी निश्चिंत रहिएगा, बलाबल के साथ कहे जाएंगे, मित्र राशि में बैठे हैं तब तो बहुत बढ़िया। फिर उस अवस्था में सर्वथा नीचत्व का प्रभाव ये नहीं देंगे। निसंदेह आपके घर में कलह का वातावरण हो सकता है, निसंदेह स्वदेश आपको छोड़ के जाना पड़ सकता है, लेकिन निसंदेह ये केतु आपको परमानेंट विदेश में रहने का रास्ता देंगे, विदेश पहुंचाएंगे और वहीं पर जातक कार्य करके एक शानदार जिंदगी व्यतीत करेगा। क्योंकि दशमस्थ राहु हैं, फलस्वरूप अगर आप देश में भी रहते हैं तो राजनीति में आपकी पकड़ होगी, राजनीति में आपकी पैठ होगी, आपके जानने वाले होंगे, जानकार आपके बहुत होंगे और आपकी पहुंच बड़ी ऊंची होगी। केतु यहां नुकसान निसंदेह करेंगे, कह चुका हूं। क्या नुकसान करेंगे? कलह का वातावरण रखवाएंगे। अब सीधी सी बात है, राहु यहां पर नीच राशि में रहेंगे तो वो क्या करेंगे? कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव, पिता के साथ संबंध खराब, पहुंच तो आपकी कई बार बहुत ऊंची होगी, लेकिन जब लाभ लेने की बारी, बारी आए तो जिससे आप लाभ लेने की अपेक्षा रख करके बैठे थे वो पल्ला झाड़ ले, अच्छा मैं करवा दूंगा। यानी जिस लाभ के इंतजार में अब तक आपने सामने वाले की मदद की, सामने वाले की सेवा की, सामने वाले ने जो कहा वो किया, और वक्त आने पर वो आपको धोखा दे जाएगा। तो यहां ये परेशानी है। देश में भी रह करके आप सफलता हासिल कर सकते हैं, देश में रह करके भी आप काम कर सकते हैं, लेकिन संघर्ष ज्यादा होगा। फलस्वरूप इस अवस्था में आपका परदेश जाना या विदेश जाना ज्यादा श्रेयस्कर होगा। पहले आपको देखना होगा बुध कितने अंश पर हैं, कहां पर हैं, किस अवस्था में हैं। अगर बुध बली हैं तो घर में कलह का वातावरण थोड़ा कम होगा, चोट चपेट एक्सीडेंट तो होगी, लेकिन केतु हर बार आपको बचाएंगे। कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव तो देंगे, लेकिन उच्च दृष्टि डाल रहे हैं और उनके जिस भाव में बैठे हैं उस भाव का भावपति अगर बली है तो फिर भी इनके, इनके पास बल होगा, और उच्च दृष्टि के कारण जब जब बदलाव होगा वो बदलाव आपके हित में होगा, आपके पक्ष में होगा। और जैसा कि मैंने कहा, देश विदेश की यात्रा आपको कराएंगे, विदेश में परमानेंट रहने का मौका दिलाएंगे। पंचम स्थान में आइए, चंद्रमा की राशि में बैठे हैं, यहां पर बैठे केतु सर्वाधिक श्रेयस्कर नहीं कहे जा सकेंगे, लेकिन कुंडली का यह त्रिकोण भाव है और त्रिकोण भाव में आप सुन चुके हैं कि पापग्रह अच्छा फल देते हैं, लेकिन चंद्रमा की राशि में बैठे हैं, सबसे पहले आपके लिए यह देखना जरूरी है चंद्रमा किस राशि में बैठे हैं। चंद्रमा पापग्रह बन गए हैं या चंद्रमा शुभ ग्रह हैं। अगर चंद्रमा कृष्ण पक्ष के हैं तो पापग्रह हैं, शुक्ल पक्ष के हैं तो शुभ ग्रह हैं। इसके बारे में पूर्व में बहुत सारी बातें बता रखा हूं, कब से कब तक शुक्ल प-, पापग्रह और कब से कब तक शुभ ग्रह, ये बता चुका हूं। तो यहां पर बैठे चंद्रमा के लिए आपको यह देखना होगा उनकी स्थिति क्या है, पापग्रह वाली है या शुभ ग्रह वाली है। अगर शुभ ग्रह वाली है बहुत बढ़िया। यहां पर बैठे चंद्रमा की राशि में केतु अगर बलाबल के साथ हुए, केतु के पास भी अंश बल हुआ और चंद्रमा के पास भी अंश बल हुआ, तो उस अवस्था में यह केतु आपको संतान, ज्ञान, हर चीज का सुख देंगे। डिले होगा, इसमें कहीं कोई संशय नहीं कि ज्ञान के मामले में भी जातक कैसा होगा, उसका मन किताबों में कम लगेगा। लेकिन ऐसे ही जातकों के लिए एक बात कहूंगा, क्योंकि चंद्रमा की यहां पर राशि पड़ी हुई है तो चंद्रमा का स्वभाव भी है घटना और बढ़ना। इस लग्न के जातक का मूल स्वभाव भी है एक जगह स्थिर न रहना। और ज्ञान भाव में बैठे, ज्ञान भाव में चंद्रमा की राशि है, चंद्रमा की राशि हो जाने के कारण जातक का मन विषयांतर बहुत चीजों में लगेगा, विषय छोड़कर विषय में उसका मन नहीं लगेगा। लेकिन इसके बावजूद ऐसा जातक वक्त आने पर दिमाग वाला होगा। ऐसे जातकों के लिए एक ही बात कहूंगा कि परीक्षा में जुगाड़ से बहुत अच्छा नंबर ला लेगा, या ऐसा जातक पूर्व में भांप जाएगा कि परीक्षा में क्या आने वाला है, सिर्फ उन्हीं चीजों की तैयारी करेगा और उन्हीं से उसको लाभ मिल जाएगा। यह बड़ा प्लस पॉइंट है। पहले चंद्रमा को देखिए कैसी स्थिति में है चंद्रमा। यहां पर बैठे केतु की दृष्टि पड़ेगी भाग्य भाव पर, धर्म भाव पर, पिता से सुखों के भाव पर। अगर चंद्रमा बली हैं तो जातक धार्मिक प्रवृत्ति का भी होगा, पिता के सुख पाने वाला होगा, यात्रा, तीर्थ यात्रा करने वाला होगा और यात्रा भी उसके लिए लाभदायी सिद्ध होगी, भाग्य का सहयोग मिलेगा, धन लाभ की स्थिति जीवन काल में बनी रहेगी। हालांकि जहां थोड़ी बहुत मतभेद पिता से वो करेगा, वहीं बड़े भाई बहनों के साथ संबंधों को कमजोर करेगा। और लग्न पर दृष्टि, ऐसा जातक कई चीजों को जानने वाला होगा, कई क्षेत्र में काम किया होगा। अगर ऐसे जातक से पूछा जाए कि आपकी महारत, आप किस क्षेत्र में महारथी हैं, ऐसा जातक सर्वज्ञ होगा, विशेषज्ञ नहीं। हर क्षेत्र में उसको जानकारी होगी। यह चंद्रमा के बल पर तय हो रहा है। अगर चंद्रमा कमजोर पाए गए, चंद्रमा पाप राशि में बैठे या पापग्रह बने हुए हैं, उस अवस्था में संतान के सुखों में कमी, ज्ञान के मामले में बहुत ज्यादा कमी, जातक की शिक्षा बिल्कुल अधूरी छुड़वा देंगे, भाग्य के सुखों में कमी, पिता के साथ संबंध खराब कराएंगे और यात्रा कष्टदायी कराएंगे। जातक धर्म से अरुचि रखने वाला होगा, लाभ की राह में सदैव रोड़े अटकाएंगे। हालांकि जातक हर दिन नए नए किस्से गढ़ेगा, नए नए रास्ते बनाएगा, लेकिन धन लाभ जिस तरह का होना चाहिए वो नहीं हो पाएगा। और लग्न पर दृष्टि पड़ेगी केतु की, तो चित्त को अशांत, अस्थिर और भ्रमित करने वाले होंगे ये केतु। षष्ठम भाव में आ जाइए। कुंडली के षष्ठम भाव में बैठे केतु कैसा प्रभाव देंगे? निसंदेह ये सूर्य की राशि में बैठे हैं और कुंडली के षष्ठम स्थान में केतु बहुत अच्छा फल दें, ऐसा कहना गलत होगा। निसंदेह यहां पर बैठकर ये जातक को जीवन काल में भ्रामक रोग देते हैं, यानी रोग कुछ नहीं, लेकिन जातक को सदैव ऐसा एहसास हो कि उसे कुछ न कुछ हो रहा है। रोग के मामले में सदैव उतार चढ़ाव, डॉक्टर के पास जाए उसका जांच हो तो रोग कोई ना निकले, लेकिन उसे ऐसा प्रतीत हो कि उसे कुछ न कुछ हो रहा है। यहां पर बैठे केतु की दृष्टि कर्म पर, व्यय पर और साथ ही साथ धन पर पड़ेगी। अगर सूर्य बलवान हुए तो इस सूत्र को याद रखिएगा, सूर्य है ग्रहों के राजा और राजा के घर में कोई भी जाकर के नुकसान नहीं पहुंचा सकता अगर राजा कमजोर नहीं है तो। राजा कमजोर है तो सीधी सी बात है कोई भी जाएगा और राजा को जो सिखाएगा राजा कर लेगा, लेकिन राजा बली यानी सूर्य के पास अगर आपकी कुंडली में बल है और ऊपर से एक बात फिर से समझिएगा, सूर्य ही अगर साथ यहां पर बैठ जाए तो, तो ये केतु सूर्य के बल को और बली कर देंगे और जातक उच्च कोटि का शत्रुहंता होगा, समाज पर शासन करने वाला होगा। लेकिन अगर सूर्य कहीं और भी बैठे होते हैं, बली होते हैं, उच्च के हो जाएं, तो फिर देखिए ये केतु बहुत बढ़िया है, नुकसानदेह मत समझिएगा। अब रही बात सेहत की, जो केतु का अपना स्वभाव है वो नहीं छोड़ेंगे, वो देंगे। सेहत में उतार चढ़ाव, सेहत से संबंधित परेशानी, भ्रामक रोग, इसी को कहते हैं नजर लग जाना, किसी ने टोना टोटका जादू कर दिया या कोई काला जादू वगैरह, आप तरह तरह की बातें समाज में इसके लिए सुनेंगे, किसी ने तंत्र प्रयोग कर दिया, यह केतु के कारण होगा, क्योंकि केतु भ्रम है। अब यहां पर बैठे केतु की दृष्टि कर्म भाव पर पड़ेगी, सूर्य बली हैं तब तो सरकारी नौकरी इत्यादि में अगर आप हैं, उतार चढ़ाव के बावजूद आपकी पूंछ बनी रहेगी, आपकी पकड़ बड़ी जबरदस्त होगी, जहां भी रहेंगे आप एक अलग ही माहौल वहां का बना करके रखेंगे। अपने हित में, अपने हक में सबको झुका लेना, सबको जोड़ लेना, यह आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। और वहीं केतु की दृष्टि बारहवें भाव पर पड़ेगी, जीवन काल में निसंदेह व्ययाधिक्य बना रहेगा, व्यय होगा लेकिन यह व्यय आपके हित में हो। सूर्य बली है तब देश विदेश की आप यात्रा करेंगे, विदेश में जाकर के रहने का मौका मिलेगा, विदेश से जुड़ करके काम करने का मौका मिलेगा। धन संचय भले न हो लेकिन धन के कारण आपके काम कभी नहीं रुकेंगे। सूर्य बली है तो सूर्य कमजोर हो गए, सूर्य नीच राशि में हो गए, सूर्य शत्रु राशि में हो गए और किसी भी शुभ ग्रह से दृष्ट नहीं है, कमजोर पड़ रहे हैं, तो ये केतु सेहत को बड़ा कमजोर कर देंगे। शत्रुओं के कारण आपको परेशान रहना पड़ेगा, शत्रु सदैव आपको परेशान करेंगे, ऋण के कारण आप परेशान रहेंगे। किसी को धन दे दिया तो सामने वाला या तो लौटाएगा नहीं या लौटा पाएगा नहीं, इसके चलते आप परेशान होंगे। और साथ ही साथ कर्म स्थान पर इनकी जो दृष्टि पड़ेगी तो कार्यक्षेत्र में सदैव उतार चढ़ाव की स्थिति, परेशान आपको किया जाएगा। जहां भी आप रहेंगे आपके साथ बेवजह की राजनीति होगी। व्ययाधिक्य जीवन काल में बना रहेगा और व्यय के कारण भी आपको परेशान होना पड़ेगा। धन संचय की तो खैर हम बात ही नहीं करेंगे, जब व्यय इतना बड़ा हो तो धन संचय कहना गलत ही है। आइए कुंडली के सप्तम स्थान में, सप्तम भाव में बैठे केतु कैसा फल प्रदान करेंगे। कन्या राशि में बैठे हैं, बुध की राशि में बैठे हैं, बुध के बल को देखिए, बुध कहां पर बैठे हैं, किस अवस्था में बैठे हैं, क्योंकि उस अवस्था में लग्न में होंगे राहु। अब देखा जाए तो कन्या राशि को राहु अपनी राशि मानते हैं और मीन राशि को केतु अपनी राशि मानते हैं, तो दोनों अपने अपने घर को दृष्टि डाल करके बचाने का और उसे अच्छा करने का प्रयत्न करेंगे। तो निसंदेह सप्तम भाव में बैठे केतु प्रभाव तो अच्छा देंगे, लेकिन कब? जब बुध के पास बल होगा तब। अगर नहीं हुआ तो फिर दाम्पत्य जीवन में परेशानी, दाम्पत्य जीवन में उतार चढ़ाव, दाम्पत्य जीवन के साथ साथ अगर आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो वहां भी परेशानी, पार्टनर के साथ मतभेद, व्यापार में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहेगी। यहां बैठे केतु की दृष्टि पड़ेगी लाभ पर, लग्न पर और पराक्रम पर। अगर बुध बली हुए तो लाभ के रास्ते आपको सदैव मिलते रहेंगे। आपका व्यक्तित्व बड़ा ही अद्भुत और साथ ही साथ रहस्यमयी प्रवृत्ति के आप होंगे। आपके बारे में जान पाना बड़ा मुश्किल है। आप सत्यवादी भी हैं और जरूरत पड़ने पर पाला भी बदल लेते हैं, और वहीं आप मेहनती भी हैं और मेहनत करके अपना सब हित साध लेते हैं, हर काम कर लेते हैं। लेकिन अगर कहीं बुध कमजोर पाए गए तो ये दाम्पत्य जीवन में ही समस्या शुरू हो जाएगी, लाभ के रास्ते बंद होंगे, आपका व्यक्तित्व भ्रमित हो जाएगा, रहस्यमयी नहीं भ्रमित, और पराक्रम फिर बिना दिशा का होने लगेगा, यानी ऐसा पराक्रम जिसका सत्य लाभ आप न ले पाएं, सही दिशा में लाभ न ले पाएं। आइए कुंडली के अष्टम स्थान में, अष्टम भाव में बैठे केतु क्या करेंगे? निसंदेह यहां पर वो कारक हैं, शुक्र की राशि में बैठे हैं, शुक्र बली हुए तो आजीवन आकस्मिक धन लाभ, लॉटरी, सट्टा, जुआ, इससे आप पैसा कमाइए, शेयर मार्केट में पैसा लगाइए, लॉटरी में लगाइए, लॉटरी से पैसा ये अवश्य दिलाएंगे। आकस्मिक धन लाभ का रास्ता यहां पर बैठे केतु से ज्यादा बढ़िया कोई नहीं दे सकता। निसंदेह सेहत को कमजोर करेंगे, सेहत में उतार चढ़ाव, जैसे यहां पर बैठ करके चित्त को भ्रमित कर रहे थे, वैसे यहां भी बैठ करके भ्रम पैदा करने वाले रोग देंगे, कभी कुछ, कभी कुछ, कभी कुछ। डॉक्टर कहेंगे कुछ नहीं है, आप कहेंगे है। वहीं यहां पर बैठे केतु अगर शुक्र बली हुए तो नुकसान की आप अपेक्षा मत करिएगा, नुकसान होगा ऐसा कहना गलत है। अष्टम भाव में है, चोट चपेट की घटना हो, हिंसक पशुओं से आपको सावधान रहना चाहिए, लेकिन हर बार आपका जीवन सुरक्षित रहेगा, आप सुरक्षित रहेंगे। यहां पर बैठे केतु की दृष्टि व्यय भाव पर पड़ेगी, यात्रा कराएंगे, पैसे भी बहुत खर्च कराएंगे, लेकिन अगर शुक्र बली हुए तो ऐसा जातक रहस्यमयी प्रवृत्ति के साथ साथ रहस्यमयी विद्याओं का ज्ञाता होगा, तंत्र मंत्र में इसकी जागृति होगी, रुचि होगी, धर्म इत्यादि क्षेत्र पर व्यय करने वाला होगा, तांत्रिक प्रक्रियाओं पर खर्च करने वाला होगा, तांत्रिक लोगों से जुड़ा हो या इसमें इसकी दिलचस्पी बहुत हो। यहां पर बैठे केतु धन भाव और सुख भाव पर दृष्टि डालेंगे, शुक्र बली हुए तो सीधी सी बात है केतु को बल मिलेगा, केतु को बल मिलेगा तो धन का सुख भी जातक भोगेगा और भूमि भवन वाहन का भी सुख भोगेगा, घर का भी सुख जीवन काल में भोगेगा। केतु कमजोर हुए, सेहत कमजोर, धन का व्यय, धन संचय नहीं और सुख की तो फिर बात ही नहीं, नहीं कर सकते। भाग्य भाव में आइए, मंगल की राशि में आकर के बैठे हैं केतु, मंगल का बली होना जरूरी है। वैसे तो यहां पर बैठे राहु अत्यंत बलवान हो जाएंगे, पराक्रम भाव में राहु कारक होते हैं, फलस्वरूप राहु की सातवीं दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ेगी, राहु अपना काम कर रहे होंगे, केतु यहां नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। अगर मंगल बली हुए तो भाग्य का संपूर्ण सुख जातक को जीवन काल में मिलेगा, भाग्य का संपूर्ण साथ जातक को जीवन काल में मिलेगा। पिता के सुखों में वृद्धि, धार्मिक प्रवृत्ति का जातक होगा, यात्रा करने वाला होगा, देश विदेश की यात्रा करेगा, धर्म में रुचि के साथ साथ जातक का भाग्य सदैव जातक का साथ देगा। और जातक के लग्न पर दृष्टि पड़ेगी केतु की, तो जातक का व्यक्तित्व भी जहां बुद्धिमान, ज्ञानवान और समय पड़ने पर समय के हिसाब से जीने वाला। देखिए, जीवन काल में सफल वही है जो समय के अनुसार अपने आप को ढाल लेता है और समय के अनुकूल अपने आप को बना लेता है। तो यहां पर बैठे केतु लग्न पर दृष्टि डाल करके भाग्य भाव, सीधी सी बात है, आपका भाग्य का फल कब माना जाएगा? जब वक्त रहते आप अपने आप को संभाल लें, वक्त रहते परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को ढाल लें और वक्त रहते सही निर्णय लेकर के आप काम करें, तो यही आपका भाग्य कहा जाएगा। तो यहां बैठे केतु ऐसा ही प्रभाव दिलाएंगे। पराक्रम भाव पर इनकी दृष्टि पड़ेगी तो वहां पर ऑलरेडी राहु बैठे हैं और पराक्रम आपसे करा रहे हैं। केतु की दृष्टि पड़ करके पराक्रम और ज्यादा कराने का काम करेगी। राहु के यहां होने से छोटे भाई बहनों के साथ संबंध कई बार कमजोर हो जाएगा, लेकिन केतु दृष्टि डाल करके संबंधों को भी एकीकृत करने का काम करेंगे और साथ ही साथ भूमि, संतान और ज्ञान का संपूर्ण सुख केतु आपको अपने जीवन काल में दिलाएंगे। मंगल के बलाबल से यह फल बहुत अच्छा ज्यादा मिलेगा। और मंगल कमजोर हुए, अगर आपकी कुंडली में मंगल शत्रु राशि में बैठे हैं, नीच राशि में बैठे हैं, कमजोर होकर के अंश बल में बैठे हैं, तो यह प्रभाव थोड़ा कमजोर हो जाएगा। कर्म भाव में आइए, कर्म भाव में बैठे केतु उच्च राशि में हो जाएंगे, बहुत बढ़िया। निसंदेह घर में आपके थोड़ा कलह का वातावरण होगा, क्योंकि राहु यहां पर बैठे हैं तो उच्च राशि में, लेकिन घर में थोड़ा कलह का वातावरण वो कराएंगे। लेकिन इसके बावजूद यहां पर बैठे केतु आपकी पहुंच बहुत ऊंची बनाएंगे, राजनीति से आपको जोड़ देंगे, राजनीति में आपकी पहुंच जबरदस्त होगी। कार्यक्षेत्र में अगर उतार चढ़ाव भी हुआ तो यहां पर यह केतु आपको लाभ देने वाले होंगे। गुरु की स्थिति को देखिए, गुरु बली हुए तब तो ये केतु आपको राजा बना दें। अपनी दशा अंतर्दशा में ऐसा कौन सा सुख है जो केतु न दें आपको। लेकिन अगर गुरु कमजोर हुए तो प्रभाव थोड़ा नगण्य होगा, क्योंकि ग्रह उच्च का जरूर है, लेकिन जिस भाव में बैठा है उस भाव का भाव स्वामी कमजोर है, उसे देखना अत्यंत आवश्यक है। यहां पर बैठे केतु धन भाव पर दृष्टि डालेंगे, सुख भाव पर, और साथ ही साथ षष्ठम भाव रोग रिपुऋण भाव पर। अगर गुरु बलवान हुए धन का संचय होगा, भूमि भवन वाहन का सुख होगा, रोग रिपुऋण से कोई नुकसान नहीं। अगर गुरु कमजोर हुए तब भी धन का सुख मिलेगा, भूमि भवन वाहन का सुख भी मिलेगा, लेकिन जातक कहीं ना कहीं थोड़ा परेशान होगा रोग रिपुऋण से, लेकिन अपनी बुद्धिमत्ता से, अपने कार्य क्षमता से, हर परिस्थिति से, हर परेशानी से अपने आप को वो बाहर निकाल लेगा। यानी गुरु से बहुत अच्छा लाभ, गुरु के बली होने से और गुरु के कमजोर होने से प्रभाव थोड़ा कमजोर। आइए कुंडली के लाभ भाव में शनि की राशि में बैठे केतु निसंदेह बहुत बढ़िया फल देंगे और शनि की राशि में बैठे हैं तो पाप स्वरूप बना लेंगे। पाप स्वरूप बना करके धन लाभ के रास्ते बनाएंगे, क्योंकि पापग्रह का यहां पर होना बहुत बढ़िया है, क्योंकि यह भाव छठवें से छठवां होता है। तो लाभ भाव में बैठे केतु आकस्मिकताओं के कारक हैं, भ्रम के कारक हैं। आय के मामले में उतार चढ़ाव तो लाते हैं, लेकिन आकस्मिक कभी-कभी जातक के पास खूब धन हो, जातक के पास जेब में पचास रुपए पचास लाख का वो काम ठान दे, काम बनेगा, कहीं ना कहीं से जुगाड़ हो जाएंगे। शनि बली हुए तो कहना ही नहीं, धनागमन के साथ साथ जातक के रिश्ते भी बहुत अच्छे होंगे, जातक की पहुंच भी बहुत अच्छी होगी, बड़े भाई बहनों का सहयोग भी मिलेगा। और यहां पर बैठे केतु की दृष्टि पड़ेगी पराक्रम भाव पर, जातक अपने पराक्रम से हर सुख पाएगा, संतान और ज्ञान का सुख, दाम्पत्य का सुख भी संपूर्ण रूप से वो पालेगा, व्यापार आदि में भी उसे सफलता मिलेगी। लेकिन शनि कमजोर हुए, शनि नीच राशि में हुए, शनि पीड़ित हुए, तब फिर कहीं ना कहीं ये केतु संपूर्ण लाभ नहीं दे पाएंगे। लाभ तो जरूर जीवन काल में होगा, लेकिन बड़े भाई बहनों के साथ संबंध खराब, छोटे भाई बहनों के साथ संबंध खराब, संतान में विलंब, दाम्पत्य जीवन में भी उतार चढ़ाव और परेशानी बनी रहेगी। आइए कुंडली के बारहवें भाव में, बारहवें भाव में केतु मोक्ष के कारक हैं और ये मोक्ष का भाव है, शनि की ही ये मूल त्रिकोण राशि है। शनि का बलाबल तय कर देगा कि जातक अपने जीवन काल में कितनी ऊंचाई को छूने वाला है। यहां पर बैठे केतु की दृष्टि भूमि भवन वाहन सुख, षष्ठम भाव रोग रिपुऋण और साथ ही साथ अष्टम भाव पर होगी। शनि की स्थिति देखिए, आपकी कुंडली में शनि के पास अंशबल कितना है, किस राशि में बैठे हैं, कहीं वो शत्रु राशि में तो नहीं बैठे। अगर वो बलवान हैं, उच्च राशि में बैठे हैं, मित्र राशि में बैठे हैं, अथवा शुभ ग्रह गुरु शुक्र से दृष्ट हैं, बुध से दृष्ट हैं, शुक्ल पक्ष के चंद्रमा से दृष्ट हैं, तो शनि के पास बल होगा और शनि के पास बल होगा तो ये केतु निसंदेह मोक्ष के कारक, मोक्ष दिलाने वाले होंगे, जातक को धर्म कराने वाले होंगे। और ऐसे जातकों के लिए ही कहूंगा कि धर्म से जुड़े रहिए, धर्म से जुड़े रहना आपके लिए फायदेमंद है। आपका धर्म धन अगर धर्म पर व्यय हो तो यही आपके धन की सदगति है। भूमि भवन वाहन का सुख आप अपने जीवन काल में निसंदेह भोगेंगे। रोग रिपुरण से आपको ज्यादा डरने की आवश्यकता नहीं। और अष्टम भाव पर दृष्टि, चोट चपेट की घटना हो, एक्सीडेंट हो, लेकिन समस्याएं आपको छूकर चली जाए, आपका बाल भी बांका न हो। शनि कमजोर हो गए तब तब जीवन काल में व्ययाधिक्य। फिर राहु षष्ठम में बैठे हैं, रोज लड़ाई झगड़ा लफड़ा, और पैसा या तो दवा में जाएगा या कोर्ट कचहरी पुलिस के पास जाएगा, पैसे यहां व्यर्थ होंगे। फिर भूमि भवन का वाहन का सुख कहना ही गलत है, जातक मारा मारा फिरेगा, भागा भागा फिरेगा। षष्ठम भाव पर दृष्टि पड़ेगी, रोग रिपुऋण परेशान करके रखेंगे, शत्रु जातक के परेशान करके रखेंगे। और जब जाहिर सी बात है शत्रु परेशान करें तो चोट चपेट एक्सीडेंट की घटना होने लगे तो इसमें आश्चर्य कैसा।
प्रिय दर्शकों, ये था मीन लग्न एवं मीन राशि के जातकों के लिए ketu ka prabhaw. आज ये श्रृंखला यहां पर पूरी हुई। अब जाते जाते बता दूं, अगर आप केतु के प्रभाव को लेना चाहते हैं, श्रेष्ठ प्रभाव को लेना चाहते हैं, तो पहले जिस भाव में वो बैठे हैं उस भावपति के बल को बलवान करिए, गणेश जी की आराधना करिए। गणेश जी की आराधना से भी केतु अच्छा फल देते हैं। और बहुत सारे रंगों से मिलकर के बना हुआ जानवर, चितकबरा, बहुत सारा रंग उसके अंदर हो, ऐसे जा, जानवरों को कुछ खाने को दीजिए, इससे भी लाभ मिलेगा। लेकिन मैं तो सदैव कहूंगा गणेश जी की आराधना करिए। गणेश जी की आराधना से केतु सदैव अच्छा फल देते हैं। प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।